Welcome back नाज़रीन, गुड मॉर्निंग SafeCity में एक दफ़ा फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। ट्रैफिक की पासदारी, ट्रैफिक लॉस की पासदारी, इम्प्लीमेंटेशन बहुत ज़रूरी है हादसात से बचने के लिए, हादसात की रोकथाम के लिए। और इस के अंदर हमारी जो आवाम है उनसे हमारा जो हम ताउन की उनसे रिक्वेस्ट करते हैं कि ये ट्रैफिक के जो रूल्स और रेगुलेशंस हैं, ट्रैफिक की जो पासदारी है, इस पर अमल करें, इस पर इम्प्लीमेंट करें। ये आप लोगों के लिए बनाए गए हैं, हादसात से बचने के लिए बनाए गए हैं। तो आज हम अपने इस सेगमेंट के अंदर ट्रैफिक के हवाले से बात करेंगे, कि चंद वायलेशंस के हवाले से बात करेंगे, इनके इन पर जुर्मानों के हवाले से बात करेंगे और किस तरह से आप एक अच्छे शहरी होने का सबूत दे सकते हैं नज़्म ज़ब्त को बरकरार रखते हुए, उस हवाले से बात करेंगे। तो इसी हवाले से बात करने के लिए हमारे साथ शो में मौजूद हैं ये DSP coordination safe city हैं Agha Nasir साहब। शो में सर को वेलकम कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर।
वालेकुम अस्सलाम।
Sir first of all a very warm welcome to our show.
Thank you.
Sir ये ट्रैफिक की वॉलेशंस के बारे में सर ज़रा गाइड करें, ये किन किन तरह की वॉलेशंस होती हैं और Lane Line Violation सर ये आजकल बड़ी एक इमर्जिंग वॉलेशन है, सर इसके बारे में ज़रा नाज़रीन को बताएं।
पहले तो मैं शारिक आपकी गुफ्तगू के आगाज़ में आपने बात की कि ज़ाहरी खूबसूरती जो है वो ख़त्म हो सकती है, लेकिन जो ज़िम्मेदार ज़िम्मेदार शख्स होता है उसकी खूबसूरती एक दायमी खूबसूरती होती है।
जी सर।
तो इसी तरह मुआशरों में या मुल्कों में जो खूबसूरती होती है वो उसकी ट्रैफिक से नज़र आती है। जब आप किसी मुल्क में जाते हैं तो आप देखते हैं कि वहाँ की ट्रैफिक किस तरह की है। वो एक face of the civil society होता है। आप के मुशाहिदे में ये बात आई होगी कि जहाँ आप देखते हैं कि चीज़ें तरतीब में हैं वहाँ आपको लगता है कि ये कौम ना सिर्फ ज़िम्मेदार है बल्कि लॉ अबाइड भी है। तो बड़ी तकलीफ़ के साथ मैं आज चंद ऐसी ख़राबियों का तज़किरा करूँगा जो हमारी सड़कों पर हमारे एक इम्प्रेशन को बहुत ज़्यादा स्पॉइल कर रही है। दुनिया में कवानीन बनाए जाते हैं इंसानी हिफाजत के लिए, और ट्रैफिक कवानीन का मकसद किसी को खौफ, हरास या डेटरेंस या जुर्माने करना नहीं होता।
Right sir,
ट्रैफिक का बुनियादी मकसद होता है इंसानी जानों की हिफाजत करना, और मुहज़्ज़ब मुआशरों में सबसे कीमती चीज़ है इंसानी जान।
right sir.
इसी हवाले से हम अक्सर आवाम को मुख्तलिफ़ बातों से आगाह करते हैं। मकसद ये होता है कि वो अपनी हिफाजत को ख़ुद यकीनी बनाएं। कोई एक इदारा या कोई कानून बना लेने से मुआशरा ना मुहज़्ज़ब हो सकता है और ना ही वो महफूज हो सकता है ता वक्त के उस मुआशरे में रहने वाले लोग ख़ुद उसको मुहज़्ज़ब और ख़ुद उसको लॉ अबाइड ना बनाएं। तो मैं आपके प्रोग्राम के हवाले से आज सड़क पर नज़र आने वाली चंद गैर ज़िम्मेदारियों की बात करूँगा। अगरचे ये बात तल्ख है लेकिन बहुत ज़रूरी है, क्योंकि इसका ताल्लुक फेस ऑफ द सोसाइटी से है, इसका ताल्लुक सेफ्टी ऑफ ए सिटीज़न से है।
तो शहरियों को ये चाहिए कि जो मैसेजेस हम इस फोरम के हवाले से उनको पहुंचाते हैं, खुदारा उनको ख़ुद भी तस्लीम करें और अपनी आने वाली नस्ल तक भी वो पहुँचाएँ और ख़ास तौर पे नौजवानों को उससे आगाह करें कि वो हमारा मुस्तकबिल है।
राइट सर।
इन वायलेशंस को या इन कमियों कोताहियों को मैं आज तीन मरहलों में तकसीम करूँगा। सबसे पहले हम देखेंगे कि कौन सी वायलेशन ऐसी है जो आम तौर पर छोटी समझी जाती है लेकिन एक इंतहाई बड़े हादसे का बायस बनती है, और वो है लाइन और लेन की खिलाफ वर्जी करना।
लाइन और खिलाफ वर्जी करना।
हमने बहुत दफ़ा अपने प्रोग्राम में आवाम को आगाह किया और ये बताया कि लाइन और लेन क्यों ज़रूरी है, लेकिन आपने रोज़मर्रा अगर आप किसी भी ट्रैफिक वाले पॉश एरिया में भी खड़े हो जाएं तो आपको नज़र आएगा कि बहुत सारे पढ़े लिखे लोग और बहुत सारे लॉ अबाइड लोग भी लाइन और लेन को वायलेट कर रहे हैं। और ये ख़ास तौर पर उस वक्त होता है जब एक ब्रांच रोड से मेन रोड पर लोग चढ़ते हैं, या उस वक्त होता है जब येलो लाइट पर लोग अपनी लाइन की वायलेशन करते हुए जल्दी चौक क्रॉस करने की कोशिश करते हैं, या ये उस वक्त होता है जिसको तो बहुत ज़िम्मेदार वालदैन अपने बच्चों को छोड़ने के लिए स्कूल और कॉलेजेस में सुबह के वक्त या छुट्टी के वक्त जा रहे होते हैं।
चढ़ते हैं,
तो मैं अक्सर ये बात मुशाहिदे में आई है कि मोटरसाइकिल पर सवार लोग अब ट्रैफिक पुलिस की बहुत सारी काविशों, कोर्ट्स के बहुत सारे ऑर्डर्स और कानून की इम्प्लीमेंटेशन के बाद हेलमेट पहनने पर तो रजामंद हो गए हैं और वो हेलमेट पहनते हैं, लेकिन अक्सर औकात मोटरसाइकिल सवार हेलमेट पहन लेने के बाद वो ये समझ लेते हैं कि अब मैं हर कानूनी तकाजे से आज़ाद हूँ, और फिर वो वायलेशन करते हुए उसको वायलेशन तसव्वुर ही नहीं करते।
और कोई वॉलेशन है ही नहीं इसके अलावा। हम्म।
जो सबसे बड़ी आपको हेलमेट पहने हुए मोटरसाइकिल सवार की जो वायलेशन नज़र आती है, वो दाएं बाएं होते हुए, लाइन को तब्दील करते हुए, छोटी सड़क से बड़ी सड़क पर चढ़ते हुए या ट्रैफिक सिग्नल पर उसे कहाँ खड़ा होना है अपनी पार्किंग करते हुए, वो कतई तौर पे ये नहीं देखता कि दाएं तरफ से कौन आ रहा है और बाएं तरफ से कौन आ रहा है, और उसके ज़हन में शायद ये होता है कि हेलमेट पहन लिया तो अब सत्तो खून माफ़ है। तो ऐसे रवैयों से अक्सर गाड़ियों वाले बेगुनाह ही किसी बड़े हादसे का शिकार हो जाते हैं। और जनरल पब्लिक भी ये देख रही होती है कि गाड़ी वाला लाइन में आ रहा है और मोटरसाइकिल वाला उसके आगे कहीं जिग-जैग करते अपनी लाइन चेंज कर रहा है, और वो लेन चेंज करते हुए ही हादसे का शिकार हो जाता है, जबकि एक मेंटेन स्पीड पर कार वाला आ रहा है।
और कई दफ़ा ऐसे देखने में आया कि कार वाले सवार कन्वीनियंट लेन में सिग्नल पर पार्क करते हुए अपनी लेफ़्ट साइड पर हो जाते हैं या राइट साइड पर इस तरह से होते हैं कि पीछे आने वाली गाड़ी उनको हिट कर देती है।
हिट कर देती है।
अभी रिसेंटली ऐसा भी हुआ है कि एक ऐसे वक्त में जबकि बहुत कम ट्रैफिक थी और सिग्नल पर आते हुए एक ट्रक ने ऐसा वायलेशन की कि जो पहले से खड़ा हुआ ट्रक था उसके आगे एक जो मोटरसाइकिल सवार था वो कुचला गया और एक इंतहाई कीमती इंसानी जान ज़ाया हो गई। तो मैं आपके इस प्रोग्राम के तवस्सुत से हेलमेट सवार मोटरसाइकिलों से, बड़े ट्रकों वालों से, गाड़ियों वालों से ये गुजारिश करूँगा कि वो हमेशा लाइन और लेन का ख्याल रखें, क्योंकि हमारे नब्बे परसेंट हादसात इस वायलेशन की वजह से होते हैं, इसलिए कि हम इसको वैल्यू नहीं करते।
सर इस पे मेरा ये सवाल था आपसे अगला कि दौरान ड्राइविंग लाइन और लेन तब्दील कब करनी चाहिए सर?
देखें, हमेशा आप जब अपनी लेन में सफ़र कर रहे हैं तो आपको ये पता होना चाहिए कि आपकी लेन कौन सी है। मिसाल के तौर पर मिसाल के तौर पर एक्सट्रीम लेफ़्ट लेन जो है वो मोटरसाइकिल सवारों के लिए और स्लो मूविंग ट्रैफिक के लिए होती है।
राइट है, सेंटर वाली है, लेफ्ट है,
लेकिन आप लाहौर का कोई भी रोड उठा के देख लें, मोटरसाइकिल सवार को इससे गरज नहीं कि उसकी लाइन कौन सी है। और बिलखसूस जब दफ्तरों को लोग जा रहे हैं, जब स्कूल कॉलेज को जा रहे हैं, तो फिर वो बिल्कुल ये गवारा नहीं करते कि वो अपनी लाइन में चलें। हालांकि बड़ी ही तहकीक के बाद इन लेन्स का का तयन किया गया। इसी तरह गाड़ियाँ दरमियान वाली लेन में चलनी चाहिए और जो राइट साइड की एक्सट्रीम राइट लेन होती है वो तो ओवरटेकिंग लेन होती है। आपने रूटीन में चलना है तो आपने वहाँ जाना है और उसके बाद जब भी आपने लेन चेंज करनी है किसी भी शख्स ने तो वो अपना इंडिकेटर देगा और जहाँ गैर मुसलसल लेन होगी सिर्फ वो वहाँ ओवरटेक कर सकता है। वो अपना जिस साइड पर उसने जाना है वो उस साइड का अपना इंडिकेटर यूज़ करेगा और फिर पीछे मिरर में देखते हुए अपनी लेन चेंज करेगा, तब्दील करेगा।
तब तब्दील करेगा।
और यही तरीक़ाकार सबके लिए है। आपने किसी जगह से लेफ़्ट होना है तो आप बैक व्यू मिरर में पीछे देखेंगे, फिर अपनी इंडिकेटर लगाएंगे और फिर उस लेन में जाएंगे ताकि आपको एक महफूज रास्ता मिल सके।
सर वन वे वायलेशन भी बहुत सारे हादसात की वजह बनती है, हम अक्सर देखते हैं अक्सर औकात रोड्स पर। तो सर इसके बारे में क्या कहना चाहेंगे, इससे किस तरह से बचा जा सकता है?
देखें, ट्रैफिक पुलिस बहुत सारे इकदाम कर रही है, जैसे जहाँ पर यू टर्न बने हुए हैं ज़ीरो रोड्स के ऊपर, ज़ीरो लेन्स के ऊपर, वहाँ पर टायर किलर लगाए गए हैं और वो सिर्फ इसलिए लगाए गए हैं कि एक बंदा थोड़ा सा फासला तय करने से बचने के लिए वन वे आ रहा है और दूसरी साइड से जो अपनी राइट साइड पे लोग टर्न कर रहे हैं और जो दुरुस्त टर्न कर रहे हैं उनको यकमुश्त टर्न करते ही सामने से एक व्हीकल का सामना होता है। और मैंने ये देखा है, ये मोस्टली ये जो वन वे की वायलेशन होती है, इसके पीछे सिर्फ दो या तीन मिनट का फासला तय करने से गुरेज़ा होना होता है। लोग गुरेज़ करते हैं, हम थोड़ी दूर ना जाएं, नज़दीक से चले आएँ। तो खुदारा मैं अपने शहरियों से, इस मुल्क के बासियों से ये दरख्वास्त करूँगा कि बेटर लेट देन नेवर्स। इससे जब आप एक जल्दबाजी की सूरत हाल में जो टाइम बचाते हैं और किसी हादसे का शिकार होकर घंटे ज़ाया करते हैं, अपनी माल, माल का भी नुकसान करते हैं, अपनी जान को भी ख़तरे में डालते हैं और दूसरों की जान को भी ख़तरे में डालते हैं, तो थोड़े से फासले या मामूली से चंद लम्हों, चंद मिनटों को बचाने के लिए कतई तौर पे वन वे का इस्तेमाल ना करें। वन वे का इस्तेमाल एक तमाचे की तरह हमारे सारे सिस्टम पर पड़ता है। ये उसी तरह ख़तरनाक है जिस तरह से हम रेड लाइट का की वायलेशन करते हैं। वन वे के गलत इस्तेमाल से हमारे जो हाईवेज़ हैं, जो बड़े रोड्स हैं या शहर के वो लिंक्स जहाँ पर हैवी ट्रैफिक चलती है, रोज़ाना सैकड़ों लोग हादसात का शिकार होते हैं।
सर, ये वन वे वायलेशन पे कानून ने कोई जुर्माने का भी, ट्रैफिक पुलिस ने कोई सर जुर्माना भी रखा हुआ है वन वे वायलेशन में शहरियों के लिए?
जी हाँ, यकीनन यहाँ छोटे व्हीकल्स के लिए तीन सौ और बड़े व्हीकल्स के लिए पाँच सौ का जुर्माना मुख्तस है वन वे के लिए। और सैकड़ों दफ़ा कोर्ट्स ने भी इसको एंडोर्स किया है कि वन वे की वायलेशन पर ज़्यादा जुर्माने होने चाहिए।
और सर मेरे ख्याल से ज़्यादा जुर्माने अब शुरू भी हो गए हैं वन वे वायलेशन पे, जो कि तीन सौ पाँच सौ से ज़्यादा हैं।
जी हाँ
जी सर। सर इसके साथ हम जो रॉन्ग लेन लाइन है, Lane Line Violation है सर, इस पे भी ट्रैफिक की तरफ से कोई जुर्माना आयद किया जाता है?
जी जी यकीनन मोटरसाइकिल सवारों को दो सौ रुपया और गाड़ी वालों को तीन सौ रुपया रॉन्ग लेन की होता है। और अक्सर लोग ना हमारे साथ यहाँ, जब यहाँ हमारा ई टिकटिंग सेंटर कोई चालान जारी करता है तो लोग कहते हैं कि यार ये तो मैं मैं तो दुरुस्त खड़ा हूँ, लेकिन उनको पता नहीं है कि हमारे ट्रैफिक के एल्गोरिदम में लाइन और लेन की वायलेशन ही सबसे ज़्यादा नोटिस होती है। कुछ लोग सिग्नल पर ज़ेबरा क्रॉसिंग पर गाड़ी खड़ी कर देते हैं और मोस्टली लोगों को पता भी नहीं होता कि वो ज़ेबरा वो सिग्नल के ऊपर आके दो लाइनों के दरमियान में खड़े होते हैं, जिसकी वजह से टोटल थ्री लेन सीक्वेंस जो है वो डिस्टर्ब होता है।
सर प्रोग्राम के एंड में कोई हमारे नाज़रीन के लिए पैगाम?
जी, मैं आपके प्रोग्राम के हवाले से एक और बात अभी करना चाहूँगा कि कभी भी रेड सिग्नल की वायलेशन ना करें।
बिल्कुल सही सर।
आजकल बहुत ज़्यादा ऐसी जगह जहाँ पर बहुत ज़्यादा पढ़े लिखे मुहज़्ज़ब और सरकारी अहलकार और अहम लोग जहाँ से गुजरते हैं वहाँ पर रेड लाइट पर वो खड़े होते हैं और ग्रीन लाइट पर चल रहे होते हैं। ये वायलेशन इतनी हो गई है और ये यकीन करें कि रोड पर ट्रैफिक रूल्स को फॉलो करने से ही आप मुहज़्ज़ब नज़र आते हैं।
इतनी हो गई
तो इस मुल्क में हमें ये बहुत ज़रूरत है कि हम कानून को अपनी आदत बनाएं और बिलखसूस अपनी नौजवान जनरेशन को इस बात पर आमादा करें कि वो एक बेहतर मुस्तकबिल के लिए, एक बेहतर पोर्ट्रे करने के लिए अपनी सोसाइटी को हमेशा ट्रैफिक रूल्स की पाबंदी करें और जुर्माने के खौफ से ना करें, इसलिए करें कि ये रूल्स हमारी हिफाजत के लिए बने,
ताकि हमारा जो मुआशरा है वो मज़ीद खूबसूरत दिखे, Thank you so much sir, so nice of you.
खूबसूरत नज़र आए।
जी, ये थे हमारे साथ DSP coordination Agha Nasir साहब, जिन्होंने हमें रॉन्ग Lane Line Violation के बारे में बताया, उसके बाद वन वे वायलेशन के बारे में बताया, जुर्मानों के बारे में बताया, ट्रैफिक सिग्नल के वायलेशन के बारे में बताया, किस तरह से आ, एक मुहज़्ज़ब कौम मुहज़्ज़ब बनती है आ, ये बताया। तो ये था हमारा सेकंड सेकंड सेगमेंट। अब हमें लेना है एक छोटा सा ब्रेक, हमारे साथ रहिए, स्टे विद अस।